कैमरामैन जल्दी फोकस करो।
Wicked Son. क्या बोलता है जाने? क्या बोलता है जाने?
आइए देख मजा आएगा। <laughs> ये।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और न्यू और अमेजिंग वीडियो में, क्योंकि इस वाले वीडियो में मैं आपको बहुत सारी जानकारी बताने वाला हूं। और वो कौन कौन सी आपको पता है, जैसे कि बीपी टोकन को एक्सचेंज करने पर रेयर रिवॉर्ड्स मिलने वाले हैं, तो उसका इवेंट हमारे गेम में आने वाला है। और Garena Free Fire ने ऑफिशियली ये कंफर्म कर दिया है कि पुराने जैसा डैमेज इंडिकेटर रिटर्न आने वाला है, सो कैसे आएगा। भूया डे 2023 का इवेंट आने वाला है, वो भी कंफर्म हो चुका है। ईवो बंडल कौन सा रिटर्न आएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। फ्री फायर की मजेदार वाली मीम, ऐसी बहुत सारी जानकारी इस वीडियो में रहेगी, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
चलिए शुरू करते हैं।
हाँ तो यार अब ये देखो 28 बीपी टोकन्स को एक्सचेंज करने पर मम्मी डांस का ये वाला इमोट मिल रहा है और ये वाला इमोट काफी ज्यादा रेयर है। सेम उसी तरीके से 18 बीपी टोकन को एक्सचेंज करने पर बर्निंग ब्रेक की ये वाली स्काईबोर्ड की स्किन मिल रही है। सेम उसी तरीके से बैकपैक, जेट बैकपैक, ऐसे काफी ज्यादा रेयर कलेक्शन यहाँ पर अवेलेबल है। एंड अदर रिवार्ड में दो बीपी टोकन को एक्सचेंज करने पर ये वाला कस्टम रूम कार्ड मिल रहा है और चार बीपी टोकन को एक्सचेंज करने पर नेम चेंज कार्ड मिल रहा है। एंड ये रिवार्ड यहीं खत्म नहीं होते, चौबीस बीपी टोकन को एक्सचेंज करने पर ब्लिंग रिज वाला बंडल मिल रहा है। तो यहाँ पर काफी सारे रिवॉर्ड है बीपी टोकन को एक्सचेंज करने पर। तो अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन तो आया ही होगा कि ये बीपी टोकन कैसे मिलेगी, तो उसके लिए हम लोगों को जाना पड़ेगा क्लेम टोकन पर। तो यहाँ पर दो मिशन है, बुया पास के mission, special mission. Booyah pass mission मतलब कि अगर मेरे पास एक बुया पास है तो मेरे को दो टोकन मिलेगी, अगर बारह बुया पास है तो चौबीस टोकन मिलेगी। उसके बाद में है स्पेशल मिशन, जो कि हर महीने रिफ्रेश होते हैं। जैसे कि मान लो अगर सीजन सेवन में मेरा लेवल एक सौ पचास के ऊपर है तो दो टोकन मिलेगी, अगर बुया पास सीजन एट में मेरा लेवल एक सौ पचास के ऊपर है तो दो टोकन मिलेगी। और ये देखो इवेंट इन्फॉर्मेशन में ये लिखा हुआ है कि event mission will be refresh monthly, मतलब कि ये जो क्लेम टोकन के जितने भी मिशन है ना, ये हर महीने रिफ्रेश भी होते हैं। तो लीक ऐसी मिली है कि ये वाला इवेंट बहुत जल्दी हमारे गेम में आने वाला है। हो सकता है कि एक आध ओबी अपडेट के बाद आए, लेकिन सभी सर्वर पर ऐसा कुछ इवेंट आने वाला है। तो यार I hope आप लोगों को ये वाली जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी और भी अच्छी अच्छी जानकारी इस वीडियो में है, लेकिन उसके पहले मैं आपका कुछ सेकंड लूंगा, वो देख लो, then video में हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ेंगे। गाइस, हर एडम अपनी यू को खोजने का सपना देखता है, आखिरकार आपका सपना सच हो सकता है। युवा सेल्फी के साथ वन एक्स बेट युवा जीरियम की शुरुआत कर रही है, जो इस अगस्त में शुरू होने वाली मौज मस्ती, खेल और पुरस्कारों का एक रोमांचक आयोजन है। वन एक्स बेट पर बिल्कुल नए gaming PC, fourteen pro max, Xbox series X और भी बहुत कुछ जैसे शानदार पुरस्कार जीतने का मौका पाने के लिए भाग ले। लेकिन रुकिए, और भी बहुत कुछ है। ग्रैंड पुरस्कार, एक फोटोशूट और तेजस्वी युवा सेल्फी के साथ डेट करना। युवा जीरियम में शामिल होने के लिए मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए link पर क्लिक करें और अद्भुत गतिविधियों और आश्चर्यों की दुनिया में डाइव लगाएं। वन एक्स बेट पर बड़ी जीत हासिल करने और फॉरबिडन फ्रूट का स्वाद चखने का मौका न चूके। यदि आप एक न्यू यूजर है तो मेरा प्रोमो कोड Kreation Army का उपयोग करें और गेम में welcome bonus के रूप में छब्बीस हजार रुपए या कैसीनो और वन एक्स गेम्स पर एक लाख तीस हजार रुपए प्लस वन फिफ्टी एफ एस प्राप्त करें।
चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ।
एंड यार अब आपका भाई क्रिएशन डैमेज इंडिकेटर के बारे में आप सभी को ऐसी जानकारी बताने वाला हूं जिसे सुनने के बाद में आप सभी का दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा। और वाली जानकारी क्या है आपको पता है? ये देखो एक भाई ने कमेंट किए हैं डैमेज इंडिकेटर कैसे सही करे। तो चलो आओ, मेरे पास सारी जानकारी आ चुकी है तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताना शुरू करता हूँ। तो देखो अभी की सिचुएशन में अगर आपको पहले जैसा डैमेज इंडिकेटर चाहिए तो आपको गेम के स्टार्टिंग के पहले ही वीपीएन कनेक्ट करना पड़ेगा, देन विजुअल इफेक्ट की सेटिंग को चेंज करना पड़ेगा। लेकिन ये थोड़ा रिस्की है, इससे आईडी बैन भी हो सकती है। तो यही वाली प्रॉब्लम बहुत सारे प्लेयर को आ रही थी, तो हमने गरेना फ्री फायर को ये वाली प्रॉब्लम बताए। तो गरेना फ्री फायर ने सबसे पहले हमको ये वाला सर्वे दिया जिसमें चार ऑप्शन थे। फिर गरेना फ्री फायर ने आज ही ये वाली नोटिस दिया है जिसमें गरेना फ्री फायर ने लिखा है, dear survivors, we have heard your feedback regarding the colour changes made to the damage indicator and cross hair. After further review we have decided to change it to achieve a similar colour effect and contrast as before. The changes should be made in approximately two weeks time, so stay tuned. तो यहाँ पर गरेना फ्री फायर ये कहना चाहते हैं कि जो डैमेज इंडिकेटर है उससे रिलेटेड हम लोगों को एक फीडबैक मिला है, तो हम लोगों ने इसे रिव्यू किया और हम लोगों ने ये डिसाइड किया है कि पहले जैसा तो डैमेज इंडिकेटर नहीं आ सकता, लेकिन उसी से सिमिलर कलर इफेक्ट और कॉन्ट्रास्ट हम लोग यूज करने वाले हैं। और ये वाला जो अपडेट है ये दो वीक में हमारे गेम में आ जाएगा। तो कौन सा डैमेज इंडिकेटर आने वाला है मैं आपको बताऊं, वो अभी मैं आपको बताऊंगा, आप लोग खुद ही चूज करना। ये देखो गरेना फ्री फायर ने एक सर्वे दिया है जिसमें चार ऑप्शन है और बोला है कि इनमें से कौन सा कलर इफेक्ट और कॉन्ट्रास्ट हम लोगों को गेम में लाना चाहिए, जिसमें व्हाइट और येलो है, व्हाइट और लाइट ऑरेंज है, व्हाइट और डार्क ऑरेंज है, येलो और डार्क ऑरेंज है। तो ये वाला सर्वे जिन जिन प्लेयर के पास गया है उनमें से बहुत सारे प्लेयर ने ये जो चौथे नंबर का येलो एंड डार्क ऑरेंज वाला कलर इफेक्ट एंड कॉन्ट्रास्ट है इसे चूज किया है। अगर आप होते, अगर आपको ये वाला सर्वे आता तो आप लोग कौन सा कलर इफेक्ट और कॉन्ट्रास्ट यूज करते कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वैसे ये वाला जो अपडेट है ना ये दो वीक के अंदर हमारे गेम में आने वाला है। आई होप आप लोगों को ये वाली अपडेट अच्छी लगी होगी। तो अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट जानकारी की ओर। एंड यार क्या आपको पता है बूया डे 2023 का इवेंट कब हमारे गेम में आने वाला है? अगर नहीं पता होगा तो चलो मैं आपको बताता हूँ। तो देखो जो लॉबी में हम लोग खड़े रहते हैं उस लॉबी के पीछे बूया लिखा हुआ है, और जब भी कोई बैटल रॉयल गेम खेलते हैं तो जो वेटिंग लॉबी आती है उसमें भी बूया लिखा हुआ है, मतलब कि बूया की थीम पर बनाई गई लॉबी है। तो हमारे गेम में अभी रैम्पेज इवेंट के बाद में बूया डे 2023 का इवेंट आने वाला है। अब आप लोग बोलोगे कि भाई पिछले वीडियो में ये बताए थे कि रैम्पेज इवेंट के बाद में डेमन स्लेयर का इवेंट आने वाला है, लेकिन अब ये बोल रहे हो कि रैम्पेज इवेंट के बाद में बूया डे का इवेंट आने वाला है। ये तो बड़ा कंफ्यूजन हो गया। तो कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि क्या होता है बूया डे इवेंट जब भी आता है गरेना फ्री फायर कोई ना कोई बड़ा कोलेब्रेशन करता है। तो इस बार बूया डे इवेंट के लिए गरेना फ्री फायर ने डेमन स्लेयर के साथ कोलेब्रेशन किया है, मतलब कि बूया डे इवेंट के अंतर्गत ही डेमन स्लेयर का इवेंट आने वाला है। तो ये देखो गरेना फ्री फायर ने बूया डे 2023 के लिए बूया डे 2023 म्यूजिक की सीडी बनाया है। ये हमें काउंटडाउन इवेंट में बिल्कुल फ्री में मिलने वाली है।
A few Later.
तो यार आपको ये तो पता चल गया ना कि बुया डे का इवेंट आने वाला है। तो क्या होता है, हर रोज मैं आप सभी के कमेंट्स पढ़ता हूँ कि आप लोग कौन से इवेंट के बारे में जानना चाहते हो। तो ये देखो एक भाई ने कमेंट किए हैं, भाई क्या बुया बंडल रिटर्न आ रहा है? और एक भाई ने कमेंट किए हैं, बुया डे बंडल कब आएगा और साथ में कौन सा बंडल आएगा और कौन से इवेंट के बाद आएगा भाई। तो चलो मैं आपको बता देता हूँ। तो बताया ना रैम्पेज इवेंट के बाद में बुया डे इवेंट आने वाला है। तो बुया डे इवेंट के अंतर्गत हम लोगों को ये वाला बुया डे का ईओ बंडल रिटर्न जरूर देखने मिलेगा। और ये भी हो सकता है कि ये वाले ईओ बंडल के साथ में बुया इवेंट की थीम पर ही बेस ये वाली साइड की स्किन, फिस्ट की स्किन, लैम्बोर्गिनी की स्किन, ये भी हमको रिटर्न देखने मिल जाए। क्योंकि ये जो बुया डे 2023 का इवेंट आने वाला है इसके लिए Garena Free Fire ने ज़्यादा रिवार्ड डिजाइन नहीं किए हैं, इसलिए पुराने बुया डे की थीम के रिवार्ड हम लोगों को रिटर्न देखने मिलेंगे। और जैसे कि मैंने आपको बताया है ना, बुया डे इवेंट के अंतर्गत ही डेमन स्लेयर का इवेंट आने वाला है। तो डेमन स्लेयर की थीम पर कौन सा बंडल फ्री में मिलेगा ये मैंने पिछले वीडियो में बता दिया है। अगर आपने नहीं देखा होगा तो एक बार जाके चेकआउट जरूर कर लेना। तो अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट अपडेट की ओर।
लेकिन एक सेकंड।
एंड यार एक और हमारे भाई ने कमेंट किए हैं, क्रिएशन ब्रो नेक्स्ट टॉपअप क्या आएगा? तो यार पाँच छः दिन पहले ही मैं आपको बता चुका था कि 100 डायमंड के टॉपअप पर ये वाली हाइपर बुक आने वाली है, लेकिन फाइनली जो गेम में इवेंट आने वाला है ना उसका बैनर भी निकल कर आ चुका है। ये देखो इस टाइप से बैनर आएगा हमारे गेम में, जिसमें लिखा रहेगा इंक हाइपर बुक, जो कि 25 अगस्त से लेकर 1 अक्टूबर तक हमारे गेम में चलने वाली है, जिसमें 100 डायमंड के टॉपअप पर हम लोगों को ये वाली हाइपर बुक देखने मिलेगी। और हाइपर बुक को अपग्रेड करने वाला जो बॉक्स रहेगा ना, जो टोकन रहेगी ना, वो हमको स्टोर में देखने मिल जाएगा। तो ये वाली हाइपर बुक आने वाली है हंड्रेड डायमंड के टॉपअप पर। तो कौन कौन इसे निकालने वाला है कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा।
ओके।
एंड यार अब आपके दिल को गार्डन गार्डन करवाने के लिए मैं आपको फ्री फायर की एक मस्त वाली मीम बताने वाला हूं, जिसे देखने के बाद में आप लोग बोलोगे जिसने भी मीम बनाया है उसको 21 तोपों की सलामी मिलनी चाहिए।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
इस कारीगर को हम पांच लाख नहीं पचास लाख देंगे।
भाई इसने बैटरी नहीं लगाया है, डायरेक्टली चार्जर से कनेक्ट कर दिया फोन को। भाई ऐसे में तो फोन ब्लास्ट हो जाएगा, लेकिन उसका फ्री फायर अभी भी कंटिन्यू चल रहा है। तो यार I hope आप लोगों को ये वाली मीम अच्छी लगी होगी। इसे रिलेट करने की तो कोशिश बिल्कुल मत करना, वरना आप अपने फोन से हाथ धो बैठोगे। By the way I hope आपको यह वाला वीडियो अच्छा लगा होगा, क्योंकि इस वीडियो में इतनी ही जानकारी है। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अपने प्यारे प्यारे हाथों से लाइक कर दो, और नए हो तो ऑब्वियसली चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार। तो मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल जरूर रखिएगा।